हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने पढ़ने का भी अभ्यास कर रहे होंगे और लिखने का भी, है ना? चलिए आज मैं आपको पर्यायवाची शब्द पढ़ाती हूँ। पर्यायवाची शब्द क्या होते हैं बच्चों? पर्यायवाची शब्द वो शब्द होते हैं जिनका अर्थ जो है वो समान होता है, सिंपल लैंग्वेज में, है ना? साधारण भाषा में क्या होता है, जिन शब्दों का अर्थ समान होता है उन्हें हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं। और ये जो डेफिनेशन लिखी हुई है, जो परिभाषा लिखी हुई है, वो भी देख लीजिए। पर्याय का अर्थ है समान तथा वाची का अर्थ है बोले जाने वाले, अर्थात समान बोले जाने वाले शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द कहते हैं। पर्यायवाची शब्दों या समानार्थी शब्दों को समानार्थक शब्द भी कहा जाता है, है ना? जैसे मान लीजिए सूर्य के पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कौन-कौन से होते हैं? दिनकर, रवि, भास्कर और भानु। अब ले लीजिए फूल का। फूल का पर्यायवाची शब्द बताइए कौन-कौन से होते हैं? एक तो होता है पुष्प, है ना, दूसरा है सुमन और तीसरा मैंने यहाँ पे ले लिया है कुसुम। ओके, ये हमारे किसके हैं? फूल के हैं। अब मान लीजिए बच्चों आपसे कहा जाए कि फूल का अर्थ बताइए क्या होता है, है ना? मैम शब्द अर्थ लिखवाती है ना आपको, तो बताइए फूल का अर्थ क्या होता है। तो फूल का अर्थ हम क्या लिख सकते हैं? पुष्प भी लिख सकते हैं, सुमन भी लिख सकते हैं और कुसुम भी लिख सकते हैं। तो हमारे फूल के तीन अर्थ हो गए, है ना? तीन अर्थ हो गए यानी सेम अर्थ हो गया, समान हो गया। तो ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं जिनका अर्थ समान निकलता है? पर्यायवाची शब्द कहते हैं। एक उदाहरण और समझ लीजिए। मान लीजिए पानी का, पानी का अर्थ बताइए। पानी को हम क्या कहते हैं? जल कहते हैं। और भी कुछ कहते हैं ना बच्चों, क्या कहते हैं बताइए? नीर, है ना? जल और नीर, ये मैंने आपको शायद वर्ड मीनिंग में भी लिखवाए थे शब्द अर्थ में। तो पानी, जल, नीर, ये क्या है? सेम है, है ना, एक समान है। हम अगर पानी को जल लिखेंगे, नीर लिखेंगे तो अलग नहीं होगा। हम पानी को ही ये बोल रहे हैं कि जल है कि ये नीर है, है ना। तो ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं जो समान होते हैं, उन शब्दों को हम पर्यायवाची शब्द कहते हैं।
आगे बच्चों समझ में? जिनका अर्थ समान निकलता है, जो बोलने में सेम होते हैं, उन्हें हम पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द कहते हैं। ओके, आगे बच्चों समझ में? आई होप सबको समझ में आया होगा। और इसको एक एक बार पढ़ भी लीजिएगा, फिर और अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक बार और देख लीजिए, पर्यायवाची शब्द उन शब्दों को कहते हैं जो बोलने में या कहने में, लिखने में एक समान होते हैं, समान होते हैं, है ना? उन्हें हम पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्द कहते हैं। ओके, धन्यवाद।